स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज के इस नए वीडियो में आप लोग देखेंगे अध्याय टू, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं। इसमें कुछ TopicWise क्वेश्चन दिए गए हैं जिसका हम आंसर लेकर के आए हैं, तो आप लोग लाइन बाय लाइन से देखेंगे और समझेंगे ताकि आने वाला जो आपका एग्ज़ाम होगा बहुत ही आसानी से अगर इस क्वेश्चन का आंसर समझे रहेंगे तो आप उसका उत्तर दे पाएंगे। तो बिना देर के चलिए और देखते हैं क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, शुद्ध पदार्थ से आप क्या समझते हैं। ये आपको पृष्ठ संख्या सोलह में दिया हुआ है, आप अपने किताब में देखेंगे। एनसीईआरटी का बुक अगर आप पढ़ते होंगे, खरीदे होंगे या फिर आपके दोस्त के पास होगा तो आप उसमें देखेंगे। पेज नंबर सोलह में आप देखेंगे ना तो TopicWise क्वेश्चन दिया गया। हर TopicWise क्वेश्चन जो है ना को हम लोग लाइन बाय लाइन से देखेंगे। देखिए दिया है प्रश्न संख्या एक, शुद्ध पदार्थ से आप क्या समझते हैं। तो अगर आप हमारे कंटेंट वाला वीडियो देखे होंगे ना, लेसन टू का जो हम क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, उसका हम दो पार्ट में वीडियो बनाए हैं, बहुत ही अच्छे ढंग से समझाए हैं। अगर आप समझे होंगे तो इसमें शुद्ध पदार्थों के बारे में अच्छा से आंसर लिख पाएंगे। हालांकि हमने उत्तर जो तैयार किया उसको आप लोग देखिए। देखिए, रसायनज्ञ के कथनानुसार शुद्ध पदार्थ का अर्थ यह है कि जो एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बने होते हैं तथा उस पदार्थ में मौजूद सभी कण समान रासायनिक प्रकृति के होते हैं, जैसे कि सोना, तांबा आदि। देखो सोना क्या है, जैसे सोना एक धातु है और इसमें सिर्फ एक ही प्रकार के जो है ना कि कण पाए जाते हैं, इसमें अलग प्रकार के कण नहीं पाए जाते हैं, ठीक है ना। तांबा है, ठीक है ना, तांबा में भी तांबा में भी एक ही प्रकार के कण पाए जाते हैं। उसी तरीके से मान लेते हैं कि सोडियम है, अल्युमिनियम है, ठीक है ना, मैग्नीशियम है, ये जितने भी चीज़ें हैं, ठीक है ना, जो भी धातुएं होती है ना जिसमें सिर्फ एक ही प्रकार के कण पाए जाते हैं, वो अपने आप में क्या है, एक शुद्ध पदार्थ है, ठीक है ना। तो ये रहा आपका उत्तर। और अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या है, इसको थोड़ा मैं साइड कर लूँ। हाँ, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, समांगी और विषमांगी मिश्रणों में अंतर बताइए। समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण, समांगी मिश्रण में और विषमांगी मिश्रण के अंतर को जरा देखेंगे आप लोग। थोड़ा सा इसको मैं छोटा कर लूँ और तब देखिए। यहाँ पर जब आप उत्तर लिखेंगे तो समांगी और विषमांगी मिश्रण में अंतर निम्नलिखित हैं। सबसे पहला बात कि इसका कण जो है ना समान संगठन का होता है, यानी बिल्कुल एक समान होता है, आपको समझ में ही नहीं आएगा कि इसमें कोई मिलावट है। हालांकि दो पदार्थों का मिश्रण होता है और वो समांगी प्रतीत इसलिए होता है क्योंकि एक समान संगठन होता है। और इसमें जो है ना जब दो चीज़ें आपस में मिलती है तो ये समझ में आ जाता है, इसलिए यह एक समान संगठन नहीं होता है, ठीक है ना। समांगी में दूसरा जो हम ऑप्शन लिखे हैं इसमें लिखे हैं कि इसमें विभिन्न अवयवों के बीच कोई स्पष्ट पृथक्करण सीमाएं नहीं होती है, जैसे कि जल चीनी, ठीक है ना। जैसे जल और चीनी को मिलाइएगा ना, जिस ग्लास में रखिएगा आपको मालूम ही नहीं चलेगा कि चीनी की मिलावट हुई है, जब तक कि आप उसे पी करके टेस्ट नहीं कीजिएगा।
तो आपको ऐसा मालूम चलेगा कि ये सिर्फ साधारण एक जल है, लेकिन नहीं, ऐसा बात नहीं, उसमें दो पदार्थों का आपसी सम्मेलन होता है, आपसी मिश्रण होता है और उसका पृथक्करण सीमाएं नहीं होती है, जिसके कारण आप उसका अंदाज़ा लगाना, आप उसे अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि इसमें दो पदार्थ, दो अवयव इसमें मिले हुए हैं, ठीक है ना। तो इसलिए ये एक समांगी मिश्रण है। और दूसरा इधर देखेंगे आप लोग, ठीक है ना, विषमांगी में हमने क्या लिखा है इसके अपोजिट में जाकर कि इसमें विभिन्न अवयवों के बीच स्पष्ट पृथक्करण सीमाएं होती हैं, जैसे कि जल और तेल जब एक साथ रखिएगा ना तो तेल अलग व्यवहार करेगा जल के अपेक्षा और जल अलग व्यवहार करेगा तेल के अपेक्षा, यानी जल और तेल मिल जब दो एक साथ रखिएगा ना तो आपको मालूम चल जाएगा कि जल और तेल दो चीज़ें आपस में एक साथ हैं बट मिला हुआ नहीं है। तो ये विषमांगी मिश्रण का एक उदाहरण हो सकता है, ठीक है ना। उसी तरीके से चीनी नमक भी। अब तीसरा देखेंगे, इसमें मौजूद अवयवों का हम आसानी से देख सकते हैं, नहीं सॉरी नहीं देख सकते हैं, क्योंकि देखिए क्या होता है ना कि मान लेते हैं कि जल है, ठीक है ना, उसके बाद से चीनी है, ठीक है ना, तो जल और चीनी जब आपस में मिला दीजिएगा तो इसमें मौजूद चीनी की मात्रा को आप नहीं समझ पाएंगे, आप अपने खुली आंखों से नहीं देख पाएंगे। जब तक कि उसे आप पी कर टेस्ट ना करेंगे तब तक आप नहीं बता सकते हैं कि ये पानी मीठा है, ठीक है ना। ज़रा सोचिए कि जल और चीनी को मिला दीजिए तो दूर से आपको यही ना मालूम चलेगा कि बिल्कुल ये साधारण पानी है, लेकिन नहीं, उसमें क्या है, चीनी की मात्रा होती है, लेकिन जब आप पीते हैं तब उसे मालूम चलता है कि इसमें दो अवयव का मिश्रण है, इसलिए हम इसे नहीं देख सकते हैं, तो इसलिए ये समांगी मिश्रण का एक उदाहरण हो सकता है। लेकिन अगर बात करें विषमांगी की तो इसमें मौजूद अवयवों को हम आसानी से देख पाते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका उत्तर। अब अगला देखेंगे यहाँ से पृष्ठ संख्या 20 में आप देखेंगे जो Topic Wise क्वेश्चन दिया है उसमें पृष्ठ संख्या 20 में आप देखेंगे क्वेश्चन कुछ दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन दिया है प्रश्न संख्या 1, उदाहरण के साथ समांगी विषमांगी मिश्रण में विभेद कीजिए। हालांकि हमने पृष्ठ संख्या 16 का जो प्रश्न संख्या 2 हाल ही फिलहाल में अभी देखे, ठीक है ना, उसका अगर आप उत्तर समझ गए होंगे तो इसका वही उत्तर आप लिख लीजिएगा, ठीक है। और जो यहाँ अगला सेकंड नंबर जो क्वेश्चन दिया है वो क्वेश्चन को ज़रा देखेंगे। यहाँ पर दिया है, ये सॉल्यूशन वाइज क्वेश्चन है। देखिए, एक संतृप्त विलयन बनाने के लिए 36 ग्राम सोडियम क्लोराइड को 100 ग्राम जल में दो सौ तिरानवे के, दो सौ तिरानवे के मतलब अगर सेल्सियस में बदलेंगे तो 273 घटा दीजिएगा तो डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा, पर घोला जाता है। इस तापमान पर इसकी सांद्रता प्राप्त करें। हालांकि हमने कंटेंट वीडियो में इसको बहुत अच्छे ढंग से समझाए भी हैं, अगर आप समझे होंगे तो इसको सॉल्यूशन आप कर लेंगे। देखिए अगर इसका सॉल्यूशन करना है तो थोड़ा सा क्वेश्चन को और सामने ला दें। हाँ, इसमें क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है उसके हिसाब से अगर आप इसका सॉल्यूशन करेंगे तो लिखेंगे विलय पदार्थ का द्रव्यमान। सबसे पहले क्या लिखेंगे, विलय पदार्थ, ठीक है ना, पदार्थ का, ठीक है ना, द्रव्यमान, ठीक है ना, बराबर कितना दिया है, 36 ग्राम। क्यों, विलय पदार्थ का यानी कि सोडियम क्लोराइड क्या है, ये विलय पदार्थ है, ठीक है ना, तो ये 36 ग्राम दिया हुआ है। अब अगला देखिए, और यहाँ पर जो विलायक है, ठीक है ना, जो अपने में घोल रहा है वो है आपका जल, ठीक है ना, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा विलायक, विलायक यानी कि जल, ठीक है ना। क्यों, विलायक का काम क्या, अपने में घोलना, ठीक है ना। तो विलायक का द्रव्यमान कितना दिया है, द्रव्यमान का द्रव्यमान आपका 100 ग्राम दिया हुआ है, ठीक है ना, क्योंकि जल क्या है यहाँ पर, विलायक है। अब उसके बाद से विलयन का द्रव्यमान का यहाँ पर देखिए, अब यहाँ क्या करेंगे, उसके बाद से लिखेंगे विलयन का द्रव्यमान, ठीक है ना, बराबर, ठीक है ना, पहले विलयन का द्रव्यमान निकालेंगे, तो विलयन का द्रव्यमान बराबर होता है विलय का द्रव्यमान प्लस विलायक का द्रव्यमान। तो विलय का द्रव्यमान, ठीक है ना, प्लस विलायक का द्रव्यमान दोनों आपस में जुड़ेगा, यानी अभी हम थोड़ा देर पहले जो हम लिखे हैं तो वो 36 ग्राम प्लस 100 ग्राम अगर जुड़ेगा तो क्या होगा, 136 ग्राम आएगा। कितना आएगा, 136 ग्राम आएगा, ठीक है ना। उसके बाद से आप क्या करेंगे, विलयन की सांद्रता पूछ रहा है ना, यहाँ पर देखिए इस तापमान पर इसकी सांद्रता क्या होगी, तो विलयन की सांद्रता की अगर बात करें तो विलयन की सांद्रता बराबर होता है, देखिए विलयन की, ठीक है ना, आप लोग पूरा लिखेंगे, हम शॉर्टकट में लिखेंगे, विलयन की, ठीक है ना, सांद्रता बराबर, सांद्रता बराबर होता है विलय का द्रव्यमान, विलय का द्रव्यमान बटा, ठीक है ना, विलयन की सांद्रता, ठीक है ना, गुणे सौ, ठीक है ना। जब आप इस पर इसका मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए छत्तीस अपॉन एक सौ छत्तीस गुणे सौ, ठीक है ना। अब विलयन की सांद्रता आराम से निकल जाएगा। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो I think छब्बीस पॉइंट चार परसेंट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका सॉल्यूशन क्वेश्चन नंबर दो का। अब अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न कह रहा है कि विलयन, निलंबन और कोलाइड एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है, ठीक है ना। तो यहाँ आप उस, उसका उत्तर लिखेंगे कि विलयन, कोलाइड और निलंबन एक दूसरे से निम्नलिखित प्रकार से भिन्न है, ठीक है। देखिएगा विलयन और कोलाइड निलंबन, एक बात मैं बता दूं, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर ट्रिक हम 100% सटीक बताए हैं। व्हील का कॉलोनी नीला है। हमारा कंटेंट वाला जब वीडियो देखे होंगे ना, तो विलयन, कोलाइड, निलंबन के अंतरों को बढ़िया से समझने के लिए और उसके बारे में लिखने के लिए हमने एक ट्रिक तैयार किया था, जिस ट्रिक का नाम था व्हील का कॉलोनी नीला है, ठीक है ना। और उस ट्रिक को हम इतने अच्छे ढंग से समझाए हैं कि आप इसके विभिन्नता को आसानी से लिख लेंगे। हालांकि देखिए मैं यहाँ पर लिखा भी हूँ, देखिए विलयन यह एक समांगी मिश्रण है और यह एक समांगी मिश्रण की तरफ प्रतीत होता है, किंतु यह विषमांगी मिश्रण है। और यहाँ पर क्या है, ये तो निलंबन डायरेक्ट विषमांगी मिश्रण है, डायरेक्ट ये दिख जाता है, ठीक है ना, क्योंकि जो विलयन का कण होता है ना ये काफ़ी छोटा होता है और कोलाइड का कल कण क्या होता है, विलयन से थोड़ा सा बड़ा होता है और निलंबन का तो दोनों से बड़ा होता है, काफ़ी बड़ा होता है, वो डायरेक्ट दिखाई दे देता है, ठीक है। और सेकंड में क्या है, इसका कण बहुत छोटा होता है, ठीक है ना, और उसका साइज भी दे दिया गया ten to the power minus nine metre, ठीक है ना। अब सोचिए कि कितना छोटा होता है। इसके कण माइक्रोस्कोप से देखे जा सकते हैं कोलाइड का, और इसके कण बहुत बड़ा होता है, इसको तो अपने ही आंखों से हम लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। माइक्रोस्कोप या फिर किसी मशीन की ज़रूरतें नहीं पड़ेगी। ग में देखेंगे यह फिल्टर पेपर से गुजर जाता है, ठीक है ना, फिल्टर पेपर बोले तो छननी से, और यह फिल्टर पेपर से भी गुजर जाता है, यानी कोलाइड भी गुजर जाता है, लेकिन यह फिल्टर पेपर से नहीं गुजरता है। क्यों? क्योंकि यह निलंबन है और इसका कण बड़ा होता है। अगला देखेंगे, इसमें प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता है, ठीक है ना, और इसमें प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि इसका जो कण है माने कोलाइड के कण से बहुत छोटा होता है और कोलाइड के कण विलयन के कण से थोड़ा सा बड़ा होता है, इसलिए इसमें प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है और इसमें प्रकाश का प्रकीर्णन इसमें भी होता है, ठीक है ना। अब यहाँ देखिए, अब अगला जो पृष्ठ संख्या 26 से है, पृष्ठ संख्या 26 से है जो प्रश्न, वो देखेंगे। प्रश्न क्या कह रहा है कि पेट्रोल और मिट्टी का तेल जो कि आपस में घुलनशील है के मिश्रण को आप कैसे पृथक करें। पृथक करना मतलब क्या, अलग करना। कैसे अलग करेंगे? पेट्रोल तथा मिट्टी के तेल के क्वथनांक को, क्वथनांक मतलब उबलने का जो पॉइंट है, मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट, उसका बात बोल रहा है। क्वथनांकों में 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक का अंतराल है, ठीक है ना। तो यहाँ उत्तर लिखेंगे, ठीक है ना, जब दो घुलनशील द्रवों के क्वथनांकों में अंतर 25 डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक हो तब इनके मिश्रण को आसवन विधि, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं डिस्टिलेशन मेथड द्वारा पृथक करते हैं। अब कार्यविधि समझ लीजिए जरा, ठीक है। देखिए, मिश्रण पेट्रोल प्लस मिट्टी का तेल एक आसवन फ्लास्क में ले लीजिए, इसमें एक थर्मामीटर लगाइए। अब मिश्रण को धीरे धीरे गर्म कीजिए, सावधानीपूर्वक थर्मामीटर का अवलोकन करें। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि मैं चित्र में दिखाया हूँ, क्या होगा, यहाँ पर पेट्रोल जो है ना आसानी से अलग हो जाएगा, ठीक है ना, और इसमें क्या हो जाएगा, पेट्रोल आ, मिट्टी का तेल अगर आप रखें तो पानी इसमें हो जाएगा और पेट्रोल अलग हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपका, अब यहाँ पर देखिए क्या है, उसके आगे लिखा है पेट्रोल वाष्पीकृत होकर तथा संघनक द्वारा संघनित होकर बाहर निकल जाता है तथा इसे बर्तन में एकत्रित कर लिया जाता है और आसवन फ्लास्क में मिट्टी का तेल शेष रह जाता है। कहाँ? तो देखिए यहाँ पर क्या है, मिट्टी का तेल क्या है, रह गया, ठीक है ना। अब देखिए, अब ध्यान रखना है, ध्यान रखने वाली बात है, थोड़ा सा एक सावधानी वाली बातें यहाँ पर है। लिखने के क्रम में आप लिख सकते हैं कि पेट्रोल अति ज्वलनशील पदार्थ जिसमें आसानी से आग लग जाती है, इसलिए इसको सावधानी पूर्वक करना है। अगला प्रश्न देखेंगे, पृथक करने की सामान्य विधियों के नाम दे, ठीक है ना। दही से मक्खन, समुद्री जल से नमक, नमक से कपूर। तो पृथक करने की सामान्य विधि क्या है? तो देखिए जो चीज़ें यहाँ पर देखिए, मान लीजिए कि दही से अगर मक्खन अलग किया जाता है तो उसको क्या बोला जाता है, अपकेंद्रण बोला जाता है। लेकिन समुद्र जल से नमक प्राप्त करने की विधि को क्या कहते हैं, वाष्पीकरण। यानी वाष्पीकरण के द्वारा हम लोग समुद्र के जल से नमक प्राप्त करते हैं। और यहाँ पर नमक से कपूर, ठीक है ना, नमक से कपूर ऊर्ध्वपातन हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ देखिए अगला प्रश्न है, क्रिस्टलीकरण विधि से किस प्रकार के मिश्रणों को पृथक किया जा सकता है? तो यहाँ उत्तर लिखेंगे, क्रिस्टलीकरण विधि का प्रयोग ठोस पदार्थों को शुद्ध करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए समुद्री जल से नमक में बहुत सी अशुद्धियाँ होती हैं जिन्हें दूर करने के लिए क्रिस्टलीकरण विधि का उपयोग किया जाता है। तो ये रहा आपका उत्तर, ठीक है ना। और यहाँ जो अगला प्रश्न है वो अगला प्रश्न देखेंगे, यहाँ पर पृष्ठ संख्या 27 से क्या क्वेश्चन पूछ रहा है। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, निम्न में कौन रासायनिक और भौतिक परिवर्तन है? यानी कि क्वेश्चन कह रहा है निम्न को रासायनिक और भौतिक परिवर्तनों में वर्गीकृत करें, यानी मेरा मतलब यही है और आप लोग भी यही समझे कि रासायनिक और भौतिक परिवर्तनों के बारे में पूछ रहा है। दिया गया विकल्प है पेड़ों का कटना, ठीक है ना, क्या है, रासायनिक है कि भौतिक परिवर्तन है? तो आप बताएंगे कि पेड़ों का कटना एक भौतिक परिवर्तन है, ठीक है ना। बस इसमें दिया गया है, ठीक है ना, पेड़ों का कटना, हर एक एक्टिविटी का नाम दिया गया है, बस उस एक्टिविटी के देख करके परख करके उसका बढ़िया से पुनरावलोकन करके और आपको बताना है कि वो रासायनिक परिवर्तन हुआ कि भौतिक परिवर्तन, यानी कि कुछ भी एक्टिविटी हो रहा है एक परिवर्तन के दृष्टि से हो रहा है, बस आप उसको बताना है कि वो रासायनिक हो रहा है कि भौतिक परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर पेड़ों का कटना क्या हो जाएगा, भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। मक्खन का एक बर्तन में पिघलना क्या हो जाएगा, भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। अलमारी में जंग लगना क्या हो जाएगा, बताइए, अलमारी में जंग लगना क्या हो जाएगा, ये एक रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है ना। और घ में देखेंगे जल का उबल कर वाष्प बनना, ये क्या हो जाएगा बताइए, जल का उबल कर वाष्प बनना एक भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। और अंग में दिया विद्युत तरंग का जल में प्रवाहित होना तथा इसका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों में विघटित होना, ये क्या कहलाएगा आपका, ये एक रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है ना। और हाइड्रोजन ऑक्सीजन गैसों में विघटित होना, ये क्या है, ये तो एकदम गारंटी के साथ रासायनिक हो जाएगा, ठीक है ना, रासायनिक परिवर्तन। अब अगला देखते हैं इसमें क्या पूछ रहा है कि च बताइए, जल में साधारण नमक का घुलना क्या हो जाएगा, तो ये तो सीधी सी बात है यार, घुलना सिर्फ शेप में परिवर्तन हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका भौतिक परिवर्तन। और छ में दिया है फल, फलों से सलाद बनाना, ठीक है ना, फलों से सलाद बनाना ये क्या हो जाएगा, वाह ये तो सिंपल सी बात है, शेप में परिवर्तन हो रहा है, तो ये हो जाएगा भौतिक परिवर्तन। और ज में दिया है लकड़ी और कागज का जलना है, तो सीधी सी बात है कि डायरेक्ट इसका ज्योग्राफिया बदल गया, ठीक है ना, इसका डायरेक्ट जो है ना फेस बदल गया, तो ये हो जाएगा आपका फाइनली रासायनिक परिवर्तन। हालांकि यहाँ पर उत्तर हमने लिख भी दिया है, देख लीजिए यहाँ पर भौतिक परिवर्तन में हमने क ख घ च छ को रखे हैं, रासायनिक परिवर्तन में अंग अंग को रखे हैं, ग को रखे हैं और ज को रखे हैं। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ आप अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या है, अपने आसपास की चीज़ों को शुद्ध पदार्थों या मिश्रण से अलग करने का प्रयत्न करें। तो आप अपने आसपास में विजिट करेंगे और देखेंगे कि कौन पदार्थ शुद्ध है और कौन पदार्थ अशुद्ध है। हालांकि हमने कंटेंट वीडियो में बहुत ही अच्छे ढंग से हम समझा दिए हैं कि शुद्ध पदार्थ को कैसे हम लोग पहचानेंगे, अशुद्ध पदार्थ को कैसे पहचानेंगे, या फिर रासायनिक दृष्टिकोण से कौन शुद्ध पदार्थ है और कौन अशुद्ध पदार्थ है, इसके बारे में हम बहुत बढ़िया से डिस्कस किए हैं अपने कंटेंट वाली वीडियो में।
इसी लेसन टू के, ठीक है ना। तो यहाँ देखेंगे, हालांकि हमने उत्तर लिखा भी है। देखिए शुद्ध पदार्थ, शुद्ध पदार्थ तांबा, सोना, नमक, चीनी, आश्रित जल, लोहा, हीरा, एल्कोहल इत्यादि, ये क्या है? शुद्ध पदार्थ है जिसमें एक ही प्रकार के कण पाए जाते हैं, इसमें अलग अलग प्रकार के कण नहीं पाए जाते हैं, ठीक है ना। और मिश्रण क्या हो गए? नल का जल, दूध, वायु, स्टील, नमक का घोल, मिट्टी का तेल, आइसक्रीम, सोने से बना आभूषण, पीतल, कांसा इत्यादि, ये क्या है? मिश्रण है, इसमें कुछ मिलावटी है, ठीक है ना। तो शुद्ध पदार्थ की दृष्टि से अगर देखा जाए तो सिर्फ एक ही प्रकार के एक समान कण पाए जाते हैं तो वो शुद्ध है। लेकिन जिसमें मिलावटी है, दो अलग प्रकार के कण होते हैं, दो अलग आ, क्या होते हैं, प्रकृति के नेचर के, दो अलग नेचर के अगर कण होते हैं तो वो एक अशुद्ध है, ठीक है ना। तो यहाँ हो गई आपका पूरा topic wise question answer complete. और फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट जो है ना पूरी एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन दिया है उसको लेकर के हम वीडियो बनाने वाले हैं। तब तक बने रहिए इस चैनल पर, और ध्यान रहे कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि नाइन्थ क्लास का बहुत ही अच्छा सेशन हम चला रहे हैं, अच्छे ढंग से चला रहे हैं। थोड़ा वीडियो आने में देर हो रही है बट बहुत ही अच्छे ढंग से पूरे TopicsWise समझा करके क्वेश्चन आंसर भी करा रहे हैं, एक्सरसाइज का भी क्वेश्चन करा कर चल रहे हैं, ताकि आपका नाइन्थ में कोई परेशानी ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।